आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में फ्रेंड्स। फ्रेंड्स मैं आज फिर आप लोग के बीच jharkhand में ब्रॉयलर रेट का अपडेट लेकर आया हूं। फ्रेंड्स आज 26 जुलाई है और आज का जो अपडेट आया हुआ है फ्रेंड्स उसमें थोड़ी सी कल की तुलना में बढ़ोतरी हुई है। आज का जो अपडेट है वह इस प्रकार है। dhanbad की बात कर लें तो dhanbad में 109 का अपडेट आया हुआ है, Bokaro में 109 का अपडेट है, ranchi की बात कर लें तो ranchi में भी 109 का अपडेट है। वहीं jamshedpur की बात कर लें तो jamshedpur में 107 का अपडेट आया हुआ है फ्रेंड्स। वहीं बरही की बात कर लें तो 109 का अपडेट है। हजारीबाग की बात कर लें तो हजारीबाग में भी 109 का अपडेट आया हुआ है। रामगढ़ की बात कर लें तो रामगढ़ में 109 का अपडेट है। वहीं देवघर की बात कर लें तो देवघर में 109 का अपडेट है। फ्रेंड्स जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ये मैं पर डे ब्रॉयलर रेट का जो अपडेट लाता हूं और वीकली जो चिक्स का जो रेट अपडेट होता है मंडे और थर्सडे, उसका भी मैं वीडियो लाता हूं फ्रेंड्स। तो अगर आप सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और आप अपने डीलर से सही रेट में डील कर सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये जो रेट मैं बता रहा हूँ यह रेट तो फार्मर भाइयों के लिए ज़्यादा खुशी की बात नहीं हो रही है, क्योंकि उसका कॉस्टिंग इस कन-, इस सीज़न में जो आपका सावन का सीज़न चल रहा है इसमें लगभग 96-97 रुपीज़ उसका कॉस्टिंग चला जा रहा है और गाड़ी वाला लिफ्टिंग वाला आपको मात्र 105 110 का दे रहा है। या इसीलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि कोशिश करें आप लोग लोकल, अ, कटर लोकल, अ, मार्केट में या फिर खुदरा बिक्री करने का कोशिश करें फ्रेंड्स। ज़्यादातर गाड़ी वाला को ना दें, क्योंकि आप एक तो मेहनत करते हैं 30 दिन, एक इतना ज़्यादा बर्ड्स को हाई रिस्क में, ए, रख के जो चिक्स आप लाए थे इतने ह्यूमिडिटी और इतने गर्मी में आप अपना 100% देना चाहते हैं कि कुछ प्रॉफिट आ जाए, लेकिन मिल नहीं रहा है फ्रेंड्स। क्योंकि प्रत्येक साल तो हम लोग देखते हैं सावन में चिकन का रेट घटता है, लेकिन फीड का रेट भी उस वक्त घटा हुआ रहता है। लेकिन इस वर्ष ऐसा देखने को मिला है कि मक्का और सोयाबीन का रेट बढ़ने की वजह से फीड का रेट काफ़ी हाई है फ्रेंड्स। और इसीलिए मैं कहना चाहता हूँ सभी फार्मर भाइयों से कि कोशिश करें कि आपका जो प्रोडक्शन होता था उससे हाफ कर दें और आप लोकल में सेल करने का कोशिश करें फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं, लातेहार की बात करते हैं तो लातेहार में 109 का अपडेट है। वहीं पलामू की बात कर लें तो पलामू में 109 का अपडेट है। गढ़वा की बात कर लें तो गढ़वा में 109 का अपडेट आया हुआ है। वहीं सिल्ली की बात कर लें तो सिल्ली में 109 का अपडेट है। खूंटी की बात कर लें तो खूंटी में 109 का अपडेट है। लोहरदगा की बात कर लें तो लोहरदगा में 109 का अपडेट है।
फ्रेंड्स, अगर किन्हीं फार्मर भाइयों का लोकेशन इस वीडियो में मैं नहीं बता पा रहा हूं कि उस एरिया का क्या अपडेट है, तो आप अपने एरिया का नाम लिख के comment बॉक्स में शेयर कर दें, मैं कोशिश करूंगा उस एरिया का भी अपडेट दे दूं। Thank you friend.